हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने L G W thirty plus Android mobile phone में आप जो है क्विक कैप्चर setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये क्विक कैप्चर setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये एक्सेस, ये सॉरी आपको ऑप्शन मिलेगा ये सिस्टम का। सिस्टम पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब आपको सिस्टम के इस पेज में ऑप्शन मिलेगा ये जेस्चर का, जेस्चर पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब जेस्चर के इस पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा क्विक कैप्चर का, क्विक कैप्चर पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। तो एक क्विक कैप्चर का पेज आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। क्विक कैप्चर इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, इस बटन को आपको सेलेक्ट करना है। तो ये बटन आपका ब्लू कलर में ऑन हो जाता है, यानी कि आपकी ये क्विक कैप्चर setting इस तरीके से इनेबल हो जाती है, ठीक है। अब ये सेटिंग ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन जब भी ऑफ होगी, ठीक है, तो आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन को हाथ में पकड़ना है जैसे आप नॉर्मली पकड़ते हैं। इसके बाद आपको अपने हाथ को ना ट्विस्ट करना है इस तरीके से, दो बार करना है, थोड़ा झटके से करना है, धीरे धीरे करेंगे तो ये काम नहीं करेगा, थोड़ा झटके से करना है, ठीक है। तो देखिए इससे क्या होता है, थोड़ा झटके से करना है। और तो यहाँ पर ना ये देखिए मेरा जो फ़ोन का जो कैमरा है ना ये ओपन हो जाता है। मैं इसे फिर से आपको करके दिखा देता हूँ। ये मैंने ऑफ़ कर दिया है, अब मैं इसे दोबारा से इसे करता हूँ। तो ये थोड़ा सा मैं झटके से करता हूँ इसे, ये देखिए ये ओपन हो गया है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ना आ, मेरे को प्रॉब्लम क्यों हो रही थी मेरे फ़ोन का, मैं आपको अभी बताता हूँ। ये आपका ना कैमरा ओपन हो जाता है क्विक कैप्चर setting इनेबल करने से, ठीक है। और मैं आपको ये बता रहा था कि मैं इसे कर क्यों नहीं पा रहा था अभी, ठीक है। तो क्या है ना कि मेरा टेबल और ये मेरा सेकंड कैमरा जो है मेरे इसमें ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, गैप नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैं थोड़ा झटके से नहीं कर पा रहा था, इसे मैंने खड़े होकर करा था तब जाके हो पाया, ठीक है। तो ये सेटिंग ना इस तरीके से काम करती है, क्विक कैप्चर setting आपकी कैमरे को डायरेक्ट ओपन कर देती है आपके फ़ोन में, ठीक है।